हाल ही में अनुराग कशप ने इंस्टाग्राम पर एक तस्वीर शेयर की इसमें अनुराग के साथ एनिमल के डिरेक्टर संदीप रेडी वांगा नजर आ रहे थे जब से ये फोटो इंटेनेट पर आई है तूफान सा खड़ा हो गया है अनुराग ने इस पोस्ट में जाहिर की है तब से ये मामला तूल पखड़ चुका है अनुराग कशप ने अपने पोस्ट में लिखा है कि उन्हें एनिमल पसंद आई इसलिए उन्होंने ये फिल्म दो भाट सिनेमा घरों में जाकर देखी देखने के बाद उन्हें लगा कि संदीप इमानदार फिल्मेक हैं मेरे लिए वो सबसे इमानदार वनरिबल और प्यारे इंसान है और मुझे इस बात की कोई परवा नहीं है कि कोई उनके और उनकी फिल्म के बारे में क्या सोचता है मैं उनसे मिलना चाता था और मेरे पास कुछ सवाल थे उनकी फिल्म जो मैंने दो बार देखी उसे ले अच्छा या बुरा नकारा नहीं जा सकता और एक ऐसे फिल्मेकर जो आलोशना को भी बहादूरी से लेते हैं उनके साथ बहतरी शाम भी थी अनुराग के पोस्ट को लेकर खूब हाय तौबा मेशनी शुरू हुई लोगों ने कहा कि जिस व्यक्ति ने एनिमल जैसी फिल्म बनाई अनुराग जैसा इंसान और फिल्मेकर उनकी तारीफ में कसीदे पढ़ रहा है जनता दो धड़ों में बढ़ गई कुछ लोगों ने अनुराग को सपूर्ट किया तो कुछ ने कहा कि उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था अनुराग के इसी पोस्ट पर उनके दो दो पोस्ट पर लिखा क्रिंज क्रिंज शब्द को अमोमन किसी चीज को शर्मनाग बताने के लिए किया जाता है या ऐसी किसी चीज के लिए इस शब्द का इस्तेमाल किया जाता है जो आपको असहज करें यहां क्रिंज से नीरस का क्या मतलब था वो काफी हद तक साफ है वहीं अनुराग कश्चप नीरज घेवान और वरुन ग्रोवर के साथ कई बार काम कर चुके हैं। उन्होंने नीरज की पहली फिल्म मसान को को प्रोड्यूस किया था। इसके अलावा नीरज ने अनुराग की नेटफिक सीरीज सेक्रेट गेम को को डारेक्ट किया था। मसान और सेक्रेट गेम दोनों के ही राइटर वरुन ग्रोवर थे। इसके अलावा वरुन ने अनुराग कश्चप के साथ बॉम्बे वेलविट और गैंस ऑफ वासेपुर में भी काम किया है। बीतर दिनों जब मेड इन हैवन 2 के एक सीन को लेकर विबाद छिडा तो अनुराग नीरज के बचाव में उत्रे थे। वरुन और नीरज के कमेंट पर आप तक अनुराग का कोई जवाब नहीं आया है। आपके लिए तमाम जानकारी जुटाई थी मेरी साथी शिवांगी में। मैं हूँ मनीशा देख तेरे लगंटाप सनेमा शुक्रिया।